देखिए दोस्तों, इस ट्यूटोरियल में हमें क्रिएट अ न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है। फिर उसके बाद कंसोल एप्लीकेशंस को सिलेक्ट कीजिए, उसमें क्लिक ऑन नेक्स्ट। उसके बाद आपको ऑप्शन आएंगे कि मुझे सी या सी प्लस प्लस में करना है, तो मुझे सी सिलेक्ट करना है। नेक्स्ट कीजिए। इसमें हमें प्रोजेक्ट का टाइटल देना है। तो इस प्रोजेक्ट में हम एक Calculator बनाने वाले हैं और मैं सारी चीज़ें आपको समझाऊंगा कि in order to create a calculator क्या-क्या फंडामेंटल्स आपको C programming के समझने पड़ेंगे। तो हम बाय डूइंग, हम एक program से ही ये सब सीखने वाले हैं। तो मान लीजिए मैं प्रोजेक्ट का टाइटल यहाँ पे कैल्सी दे रहा हूँ because we want to create a calculator, right. और हमने जो एक प्रीवियस वीडियो में जो फोल्डर बनाया था वहीं पे हम स्टोर कर रहे हैं Programming in C. और यहाँ पे मैं नेक्स्ट पे क्लिक कर रहा हूँ, राइट। ये सारे ऑप्शंस आपको डिफॉल्ट ही रखने हैं, कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करनी है। गो देयर एंड फिनिश। आपको यहाँ लेफ्ट हैंड साइड पे मैनेजमेंट पे you can see projects, files. तो आपको प्रोजेक्ट्स पे वर्क स्पेस, उसमें कैल्सी का एक प्रोजेक्ट बन गया, उसमें सोर्सेज है और उसमें एक फाइल बन गई है मेन डॉट सी। आपको वहाँ क्लिक करना है। आप जैसे ही वहाँ क्लिक करोगे तो आपके लिए डिफ़ॉल्ट कोड आ जाएगा जो हमें अभी यूज़ करना है, लेकिन अभी ये हेलो वर्ल्ड वाला program हमें नहीं लिखना है। So what I will do, I will remove this two statements. अभी इस प्रोजेक्ट में हम करने क्या वाले हैं दोस्तों, तो हमें दो नंबर का एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और division C programming में कैसे कर सकते हैं वो देखना है। Now in order to do that, मैं यहाँ पे मुझे दो वैल्यूज लेनी है। जो ये दो वैल्यूज के सम आएंगे, जो सब्ट्रैक्शन आएगा, मल्टीप्लिकेशन आएगा, division आएगा, उसको कहीं ना कहीं मुझे रखना है और फाइनली मुझे उसको प्रिंट करवाना है या तो डिस्प्ले करवाना है। Now in order to do that, as I said कि कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आपको सीखनी है तो उसके कीवर्ड्स सीखने पड़ेंगे और उसका ग्रामर समझना पड़ेगा, तो आप उसके साथ काम कर सकते हो, राइट। तो मुझे वैल्यू, लेट से मुझे एक वैल्यूज लेनी है, मान लीजिए मुझे दो वैल्यूज लेनी है 10 एंड 2, तो मुझे 10 और 2 का सम करना है। पहले हम इस चीज को समझते हैं। तो एक 10 एक वैल्यू है, 2 एक दूसरी वैल्यू है, राइट। अब आप कभी भी आपको वैल्यू स्टोर करनी हो ना तो एक कंटेनर चाहिए। उस कंटेनर को हम यहाँ C programming में वेरिएबल बोलते हैं दोस्तों। क्या बोलते हैं? वेरिएबल। वेरिएबल यानी ऐसी चीज जिसकी वैल्यू चेंज हो सके। कांस्टेंट यानी फिक्स्ड वैल्यू, उसका वैल्यू चेंज नहीं होगा। तो वेरिएबल लेने के लिए C programming ने बहुत सारे कीवर्ड्स दिए हैं। आज हम एक कीवर्ड्स मैं आपको इंट्रोड्यूस करवा रहा हूं जिसका नाम है int, राइट। तो आपको int लिखना है, int, और वेरिएबल्स के कुछ नाम लेने हैं।
मान लीजिए कुछ भी नाम ले सकते हो, लेकिन नेमिंग के ये रूल्स है आपको समझने हैं, याद रखने हैं कि जो वेरिएबल्स के नाम है वो हमेशा कैरेक्टर से ही शुरू होंगे, नंबर से शुरू नहीं कर सकते हो। कुछ भी आप उसमें स्पेशल सिंबल यूज नहीं कर सकते हो सिवाय के अंडरस्कोर। मैं आपको समझाऊंगा, राइट। लेट से मेरे वेरिएबल का नाम मैंने x लिया तो x अंडरस्कोर वन ऐसा मैं ले सकता हूँ, राइट, या x1 ऐसा भी मैं वेरिएबल का नाम ले सकता हूँ, but I can not have a variable like one x, वो नंबर से शुरू होना नहीं चाहिए। तो मैंने एक वेरिएबल लिया x, दूसरा वेरिएबल अगर मुझे लेना है तो y, और तीसरा वेरिएबल मान लीजिए मुझे सम स्टोर करना है तो मैंने सम ले लिया और इसको सेमीकोलन से एंड कर दिया। कौन सा मैंने कीवर्ड यूज किया दोस्तों? I have use the keyword int. Int keyword is used to define any variable as an integer type. कोई भी वेरिएबल को आपको integer टाइप का, integer यानी कि कोई फुल नंबर आपको स्टोर करना है विदाउट डेसिमल पॉइंट, जैसे 100, 113, 500, 1000, 10,000, 20,000, ये, ये कोई भी नंबर आपको स्टोर करना है तो आप कहाँ स्टोर कर सकते हो दोस्तों? You can store inside the integer int, right. आपको यही समझना है अभी। तो आप x, y या सम में कोई भी integer वैल्यू स्टोर सकते हो, लेकिन मुझे मान लीजिए 20.20 स्टोर करना है तो ये integer नहीं चलेगा। So what is int basically? int is a keyword for a primary data type. int क्या है? कीवर्ड है। किसका कीवर्ड है? प्राइमरी डेटा टाइप का। और कौन सा प्राइमरी डेटा टाइप? अगर आपको कोई फुल नंबर स्टोर करना है without any decimal point, you can take the int, right. तो ये, ये जो पूरा स्टेटमेंट हमने लिखा ना, int x comma y comma sum, इसको बोलते हैं डिक्लेरेशन स्टेटमेंट। वेरिएबल का हमने डिक्लेयर किया, वेरिएबल को हमने डिक्लेयर किया। कितने वेरिएबल्स को डिक्लेयर किया? तीन वेरिएबल को। एक का नाम दिया x, दूसरे का नाम दिया y, तीसरे का नाम दिया sum. What could be the variable where? Variable का कोई भी नाम हो सकता है, बट एडवाइस इज दैट आपको कुछ अप्रोप्रिएट नाम सिलेक्ट करने चाहिए। जैसे मैं वेरिएबल का नाम एप्पल, एलिफेंट ये भी लिख सकता हूं, लेकिन जनरली उसको मीनिंगफुल नाम देने चाहिए हमें, राइट। तो लेट से मैंने आपको बताया कि x में मैं कुछ वैल्यू असाइन करना चाहता हूं, तो हमने मैथ्स में पढ़ा हुआ है असाइन करने के लिए हम कौन सा ऑपरेटर यूज करते हैं? इक्वल टू। तो equal to is an assignment operator in C programming. So you write x equal to 10। और C programming में एक रूल है कि every statement must be ended with a semicolon, तो हमें यहाँ पे सेमीकोलन लिखना है। दूसरा वेरिएबल मैंने y लिया है, y को मुझे वैल्यू देनी है 2। अब मुझे क्या करना है, ये दोनों का सम करना है। किसका? दोनों का, यानी x और y का। तो सम करने के लिए पता है आपको addition is an arithmetic operator in C programming. Addition क्या है? Arithmetic operator in C programming. तो मैं क्या लिखूंगा, x प्लस वाई लिखूंगा। अब जो ये जो x प्लस वाई होगा यानी कि 10 प्लस 2 जो होगा वो कहीं मुझे कंटेनर में रखना पड़ेगा, अदरवाइज मैं उसको प्रिंट नहीं या उसका यूज में नहीं कर पाऊंगा। कंटेनर यानी उसको वेरिएबल में हम रखेंगे। तो मैं यहां क्या लिखूंगा, एक एक्सप्रेशन लिखूंगा, इसको हम एक्सप्रेशन बोलते हैं। Sum is equal to x plus y. जैसे मैं लिख दूंगा sum is equal to x plus y, तो ये एक एक्सप्रेशन हो गया, ये स्टेटमेंट हो गया। तो पहले राइट हैंड साइड का पार्ट यानी कि x प्लस वाई वाला पार्ट एग्जीक्यूट होगा। यहाँ पे x को वो कॉल करेगा तो x उसको 10 मिलेगा, वो y को कॉल करेगा, y उसको 2 मिलेगा, तो ये 10 प्लस 2 करेगा और ये किस में चला जाएगा दोस्तों, सम में, राइट। अब आपको लास्ट वीडियो में मैंने बताया था कि हम कुछ भी स्ट्रिंग को प्रिंट कर सकते हैं डबल कोट्स में, तो अब यहाँ मुझे सम प्रिंट करना है, addition of two number, right. तो उसके लिए मुझे लिखना पड़ेगा printf. I have to write printf, और प्रिंटफ में मैं जाके वहां लिखूंगा कि एडिशन में कुछ भी लिख सकता हूं, डबल कोट्स में कुछ भी मैं लिख सकता हूं, राइट। मैं लिख रहा हूं addition of two number, two number is, और जो मैं मुझे वैल्यू कौन सी प्रिंट करवानी है, सम की, और सम कौन सा वेरिएबल है, integer. तो हर एक वेरिएबल के लिए सी ने एक एक्सेस स्पेसिफायर दिया हुआ है। जैसे आपका वेरिएबल integer है तो उसका एक्सेस स्पेसिफायर है परसेंटेज डी। देखिए प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का रूल है, आपको समझना पड़ेगा, याद रखना पड़ेगा और उसको यूज करना पड़ेगा। सो, मुझे यहाँ वेरिएबल कौन सा प्रिंट करना है, integer टाइप का, तो उसका लिए एक्सेस स्पेसिफायर, एक्सेस स्पेसिफायर यानी कि आपको अगर उसकी वैल्यू रीड करनी है या उसकी वैल्यू राइट करनी है तो आपको ये एक्सेस स्पेसिफायर यूज करना पड़ेगा। तो मैंने क्या लिखा, परसेंटेज डी, और उसके बाद डबल कोट्स के बाद मैं कॉमा करूंगा, बाद में देखिए अंदर नहीं करना है, बाहर करना है। I will make a comma and then I will write the variable name sum. तो अब ये स्टेटमेंट क्या करेगा दोस्तों, ये स्ट्रिंग वैसे ही प्रिंट होगा, addition of two number is, लेकिन जैसे ही उसको ये एक्सेस स्पेसिफायर परसेंटेज डी मिलेगा वो क्या करेगा, ये जो वेरिएबल की वैल्यू है ना सम, वो जाके प्रिंट कर देगा परसेंटेज डी की जगह, यानी कि सम की वैल्यू क्या है, 12 है, तो ये 12 यहाँ प्रिंट करेगा। अब आपको लग रहा है कि let us see the output of the program, तो मैं यहाँ क्या करूंगा, मैंने आपको लास्ट सेशन में भी बताया था, यहाँ पे एक बटन है बिल्ड एंड रन, इसको क्लिक कीजिए। When you press build and run, you can see the output here in the output window कि addition of two number is 12, ये मैसेज आ गया, आपको दिख रहा है ना, addition of two number is 12, right, ये मैसेज आ गया। देखिए addition of two number is 12। अब हमें क्या करना है, इस program को थोड़ा चेंज करना है। क्या चेंज करेंगे कि addition of two number is नहीं, हमें लिखना है कि addition of x and y, x यानी 10 एंड वाई इज 2। तो अभी मुझे क्या करना है, एडिशन ऑफ, यहां लिखना है मुझे दोस्तों addition of x and y, x की जगह क्या आना चाहिए 10, वाई की जगह क्या आना चाहिए 2। तो मैं यहां लिखूंगा addition of percentage d and percentage d is, मैं यहां चेंज कर देता हूं, addition of percentage d and percentage d is percentage d. तो ये जो पहला परसेंटेज डी लिखा उसकी जगह मुझे क्या प्रिंट करवाना है, एक्स, एक्स यानी 10। तो मैं यहां कॉमा करके जो पहला परसेंटेज डी है उसके लिए एक्स दूंगा, दूसरा जो ये परसेंटेज डी है उसके लिए मैं वाई दूंगा, और जो तीसरा मेरा परसेंटेज डी था उसके लिए मैं सम दूंगा। और तीनों को मैंने कैसे सेपरेट किया, कॉमा से, सेमीकोलन नहीं कॉमा से, और ये डबल कोट्स के बाद करना है। तो अभी आप ये जब ये program को आप रन करोगे तो क्या लिख के आएगा, addition of percentage d, percentage d की जगह वो किसको लेगा, x, यानी कि addition of 10 and 2 is 12, ऐसा मैसेज आएगा। So let me run this program again by clicking on this button, और जैसे मैं रन करूंगा you can read the output here, addition of 10 and 2 is 12। See this is the magic, right. तो वेरी सिंपल, सी ने आपके दो नंबर का सम कर दिया। अब हम इस program को, अगर मैं यहाँ एक्स और वाई की वैल्यू चेंज करता हूँ, मान लीजिए मैं इसको 100 कर दिया और इसको मैंने 20 कर दिया, कुछ भी कर दूं, right, and again I will run this program. जैसे मैं, अ, फिर से ये program रन करूंगा तो यहाँ, यहाँ 100 प्रिंट हो जाएगा, यहाँ 20 प्रिंट हो जाएगा और यहाँ पे 120 प्रिंट हो जाएगा। आप देख लीजिए output, right, addition of 120 is 120, right. अभी इसी program को हम थोड़ा Calculator की तरफ आगे लेके जाते हैं। तो जैसे मैंने ये सम कर दिया, अभी मुझे इस दो नंबर का क्या करना है, सब्ट्रैक्शन करना है। तो उसके लिए एक वेरिएबल ऐड कर दो, सब्ट्रैक्शन, राइट। अच्छा, दो, दो, दो वेरिएबल का आपको मल्टीप्लीकेशन करना है, तो उसके लिए एक वेरिएबल कर दो MUL, जैसे मल्टीप्लीकेशन मैंने बोला ना, अप्रोप्रिएट नाम लेने हैं वेरिएबल्स के, हमें मीनिंगफुल नाम, वेरिएबल के नाम से ही आपको आइडिया आ जाए कि इसमें आप क्या स्टोर करने वाले हो, राइट। जैसे दूसरा मुझे करना है division करना है दोनों का, div। तो अभी क्या करूंगा, जैसे आपने एक्स और वाई को असाइन कर दिया और यहाँ पे मैंने सम लिख दिया, उसी तरह से मैं सारे एक्सप्रेशन लिख दूंगा यहाँ पे, sub, sub is equal to x minus y, again minus is an arithmetic operator, आपको पता है ये मैथ से पढ़ा हुआ है हमने, राइट। अच्छा, मल्टीप्लीकेशन मुझे करना है, MUL multiplication is equal to, यहाँ पे एक्स क्रॉस नहीं करना है लेकिन मल्टीप्लीकेशन के लिए सी में स्टार करना है, एक्स स्टार वाई। अच्छा, ये स्टार कहाँ मिलेगा आपको, 8 के ऊपर स्टार होगा कीबोर्ड पे। कीबोर्ड पे आप 8 देखो तो आपको शिफ्ट प्लस 8 वाला बटन प्रेस करोगे तो स्टार हो जाएगा, ढूंढना नहीं है, घर से नहीं लेके आना है, right. It is on the keyboard. So multiplication is equal to क्या हो गया दोस्तों, एक्स क्रॉस वाई। और आपको division करना है तो division यहां लिखने के लिए मुझे div equal to x divide, ये डिवाइड के लिए स्लैश करना है, जो क्वेश्चन मार्क के साथ स्लैश है कीबोर्ड पे, शिफ्ट के बाजू में लेफ्ट हैंड साइड पे क्वेश्चन मार्क है, उसके नीचे एक स्लैश है, वो आपको स्लैश करना है, एक्स डिवाइडेड बाय वाई और सेमीकोलन। अब ये आपको प्रिंट करना है addition of percentage d is d x comma y sum, ये आपने सम प्रिंट कर दिया। अब ये मैं क्या करूंगा, ये स्टेटमेंट को कॉपी करूंगा मल्टीपल टाइम्स, राइट, ताकि मैं सारे स्टेटमेंट को अलग-अलग से ठीक तरह से लिख सकूं। तो मैं यहाँ पे कंट्रोल सी कंट्रोल वी कर दिया, मैंने कंट्रोल सी कंट्रोल वी कर दिया, कंट्रोल सी कंट्रोल वी कर दिया, ताकि मुझे फिर से टाइप ना करना पड़े। अब ये एडिशन नहीं है, मैं क्या दिखाना चाहता हूं दूसरे स्टेटमेंट में, सब्ट्रैक्शन। तो मैं यहां लिख दूंगा subtraction, subtraction of percentage d and percentage d. अब मेरा सब्ट्रैक्शन किस में है, एस यू बी में है, तो ये मैं सम को हटा दूंगा, देखिए सम को मैं हटा दूंगा, क्या कर दूंगा मैं यहाँ पे एस यू बी, ताकि वो एस यू बी की वैल्यू यहाँ लास्ट परसेंटेज डी में प्रिंट करेगा दोस्तों, राइट। सिमिलरली यहाँ पे मुझे तीसरे प्रिंटफ में क्या दिखाना है, मुझे मल्टीप्लीकेशन दिखाना है, वो बाकी सब सेम रहेगा, मल्टीप्लीकेशन, राइट, मल्टीप्लीकेशन करना है मुझे। तो यहाँ पे मुझे सम की जगह I have to modify it to M U L, multiplication करना है। और यहाँ पे मुझे division दिखाना है, division of X and Y. तो मुझे यहाँ लिखना है division, division of X and Y, और यहाँ पे मैं सम की जगह क्या लिख दूंगा, डी आई वी लिख दूंगा मैं, जो वेरिएबल हमने स्टोर किया है डी आई वी में, राइट। तो division कर दूंगा। और आप याद रखो कि मुझे सारे स्टेटमेंट को न्यू लाइन में ही प्रिंट करना है, तो यहाँ पे मुझे स्लैश एन लिख देना है हर, हर स्टेटमेंट के आगे। जैसे ही मैं स्लैश एन लिख दूंगा ताकि ये जो स्टेटमेंट है वो नई लाइन में ही प्रिंट होगा। मैं स्लैश एन यहाँ पे भी लिख सकता हूँ या तो हर एक स्टेटमेंट के एंड में, आपको जैसे भी आपकी जो स्टाइल है वो आप फॉलो कर सकते हो। मैंने इसमें यहाँ पहले किया है, दूसरे program में हम लास्ट में करेंगे तो भी सेम आउटपुट होगा दोस्तों, राइट। अब इस program को मैं रन करूंगा, राइट। तो ये क्या करेगा, पहले यहाँ सम यानी 120, सब्ट्रैक्शन यानी 80 आएगा दूसरे स्टेटमेंट में 80, तीसरे स्टेटमेंट में 100 इंटू ट्वेंटी, टू थाउजेंड आ जाएगा, तीसरे स्टेटमेंट में 100 डिवाइडेड बाय 20 क्या आ जाएगा, 5 आ जाएगा। ये आंसर आना चाहिए। So let me click on build and run, और ये program को मैंने रन कर दिया। आप, आप आउटपुट देख लो दोस्तों, addition of two number 120 is 120, subtraction is 80, multiplication is 2000 and division of 120 is 5। आपका Calculator का program हो गया, right. You, you are able to make the calculator. अब मान लीजिए यहाँ पे मैं वैल्यूज कुछ चेंज कर रहा हूँ, जैसे ये मैंने फिर से हम लोग कर देते 10 और 2, तो ये program ऑटोमेटिकली वो वैल्यूज ले लेगा और आपके आंसर सारे चेंज हो जाएंगे। आ, आप देख लीजिए ये, ये सारे आंसर्स आपके चेंज हो जाएंगे। आ, आप रन करो इसको तो देखिए अभी 12 आ गया, 8 आ गया, 20 आ गया, 10 into two and then 10 divided by 2 is 5। तो, तो ये सारे आंसर्स आपके चेंज हो गए, राइट। तो जैसे ही आप एक्स और वाई की वैल्यूज चेंज करोगे ये, ये आंसर चेंज हो जाएंगे, ठीक है। अभी हमें, मुझे आपको एक चीज और सिखानी है। मान लीजिए मैं यहाँ x की वैल्यू ये 10 की जगह मैं 5 कर रहा हूँ, राइट, 5 कर रहा हूँ, आपको सोचना है, 5 कर दिया मैंने यहाँ पे और y को मैंने 2 रखा, तो यहाँ पे तो सिंपल है, एडिशन क्या आ जाएगा दोस्तों 7, सब्ट्रैक्शन क्या आ जाएगा 3, मल्टीप्लीकेशन क्या आ जाएगा 10। जब आप division पे पहुंचोगे तो division क्या आना चाहिए, 5 डिवाइडेड बाई 2। मैथमेटिक्स में division क्या आना चाहिए, यस यू आर राइट 2.5। लेकिन यहां पे देखिए अभी हो क्या रहा है, पहले आप देख लीजिए हो क्या रहा है। देखिए 5 and 2 is 7, 5 and 2 minus 2 is 3, 5 into 2 is 10। But ये जब आपने डिवाइड किया, आपने जब आप, आप ये गौर कीजिए स्टेटमेंट पे, division of 5 and 2 ये 2.5 ही नहीं दे रहा है, क्या दे रहा है, 2 दे रहा है। ऐसा क्यों हुआ?
ये क्वेश्चन हुआ, राइट। तो आपको एक चीज याद रखनी है, लैंग्वेज का एक रूल मैं आपको बताने जा रहा हूं। जब आपके दो वेरिएबल x and y integer है तो जो भी एरिथमेटिक ऑपरेशन परफॉर्म हुआ, ये डिवीजन वाला एरिथमेटिक ऑपरेशन परफॉर्म हुआ x और y के बीच में, उसका आंसर भी integer में ही आएगा, उसका आंसर भी integer में ही आएगा, यानी कि उसका आंसर float में, रियल पॉइंट में नहीं आएगा, पॉइंट वाली वैल्यू में उसका आंसर नहीं आएगा। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा दोस्तों, तो मैं आपको और एक चीज बताने वाला हूं। जैसे मैंने आपको बताया था कि integer यहाँ कंटेनर है मेरा, तो वो integer वैल्यू स्टोर कर सकता है। मान लीजिए मुझे कोई रियल वैल्यू स्टोर करनी है, रियल वैल्यू यानी लेट्स से 20.20, तो मुझे एक दूसरा रियल वेरिएबल लेना पड़ेगा। उसके लिए C programming में कीवर्ड है दोस्तों float, तो आपको float लेना पड़ेगा। और लेट्स से मैं यहाँ पे float div लेता हूँ, float div लेता हूँ, राइट। तो यहाँ से मैं ऊपर से div को हटा देता हूँ। आप देखिए, हाँ, एक मिनट में आपको ये सारी चीजें समझ में हो जाएगी, क्लियर हो जाएगा। मैंने float कर दिया। अब जैसे ही मैंने float कर दिया तो यहाँ पे float के लिए आपको access modifier चेंज करना पड़ेगा। तो ये जो मैं परसेंटेज डी integer के लिए था, वैसे ही float के लिए परसेंटेज एफ है, ये लैंग्वेज का रूल है, परसेंटेज एफ है। तो आपको division के लिए परसेंटेज एफ लिखना पड़ेगा। अभी मैं इसको रन करूंगा तो फिर भी ये 2.5 नहीं आएगा। आप देखिए मेरा कंटेनर मैंने बदल दिया, लेकिन अभी एक्सप्रेशन को मैंने चेंज नहीं किया है। देखिए, हाँ, मैं इसको रन कर रहा हूं। Let me run this program. 5 and 2 7, 5 minus 2 is 3, 5 and 2 is 10, 5 divided by 2 is, पहले 2 आ रहा था, अभी 2.000 आ गया 6 टाइम्स। ये कंटेनर चेंज किया क्योंकि कंटेनर float किया तो उसने डेसिमल वैल्यूज प्रिंट की, लेकिन 2.5 नहीं आया। तो आपको क्वेश्चन हो रहा है कि ये 2.5 क्यों नहीं आ रहा है, ये 2.00 क्यों आ रहा है, आपने कंटेनर तो चेंज कर दिया, कंटेनर मैंने float वाला ले लिया, लेकिन फिर भी नहीं आया, क्योंकि ये राइट साइड में जो दोस्तों एक्सप्रेशन है वहां पे जो x और y है ना दोनों, ये दोनों integer ही है। अगर जब तक ये integer है तो उसका आंसर भी किस में आएगा, integer में ही आएगा, भले कंटेनर वो float हो, लेकिन वो आंसर float में नहीं आएगा। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसके लिए मुझे ये x या y को, भले दोनों यहाँ integer रहे, उसको टेम्पररी float में कन्वर्ट करना पड़ेगा। उसको बोलते हैं type casting. In C programming इसको हम क्या बोलते हैं दोस्तों, type casting. तो मैं यहाँ पे मुझे ब्रैकेट करके आगे लिखना पड़ेगा float, इसको हम बोलते हैं type casting. मुझे float लिखना पड़ेगा x एंड y। अब अब मैं करूंगा तो ये, अब अब देखिए, अब मैं आपको पहले आउटपुट दिखा देता हूं, then I will explain you कि मैंने ये क्या कर दिया। तो अब अभी देखिए आपका output division of 5 and 2 is now 2.5। तो ये क्या हो गया, let me explain you. मैंने जैसे ही यहाँ float लिख दिया तो मैं अपने कंपाइलर को ये बता रहा हूं, C programming के एनवायरनमेंट को मैं ये बता रहा हूं कि भले ही मेरा x integer था लेकिन टेम्पररी मैं उसको float में कन्वर्ट कर रहा हूं।
जैसे x float में कन्वर्ट हो गया, वो कंपाइलर इंटरनली y को भी float में कन्वर्ट करेगा, और ये एक्सप्रेशन जो division वाला था x डिवाइड बाय y, उसका आंसर भी float में आएगा और ये float कंटेनर में जाएगा ताकि 2.5 देगा वो, right. This is called type casting, this is called type casting, right. तो आपको मैंने इस वीडियो में लेट मी समराइज क्या समझाया कि कैसे दो वेरिएबल्स लेने हैं, integer टाइप के वेरिएबल में कौन सी वैल्यू स्टोर होती है, float में डेसिमल वाली पॉइंट वाली वैल्यू स्टोर होती है, दो वेरिएबल का सम कैसे कर सकते हो, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन एंड division, ये चारों एरिथमेटिक ऑपरेटर मैंने बता दिए, प्लस माइनस मल्टीप्लिकेशन division, और ये इक्वल टू असाइनमेंट ऑपरेटर हो गया। Every statement must be ended with a semicolon. जब भी आप दो वैल्यूज को डिवाइड करते हो, जैसे मैंने 5 डिवाइड बाई 2 किया, तो अगर ये मेरा integer एक्सप्रेशन है तो आंसर भी integer में आएगा, यानी 2 ही आएगा। आपने कंटेनर चेंज किया तो चेंज नहीं हुआ, तो आपको क्या करना पड़ा, there is something called explicit type casting. ये, ये जो मैंने float लिखा है इसको हम क्या बोलते हैं दोस्तों, एक्सप्लिसिट type casting. इसको हम क्या बोलते हैं, let me write here the comment. आप यहाँ पे कमेंट ऐसे लिख सकते हो ताकि ये कंपाइलर इसको ध्यान नहीं देगा। You can write this is actually explicit, explicit type casting. Casting यानी एक दूसरे फॉर्म में उसको कन्वर्ट करना। तो हमने क्या किया, इसको बोलते हैं एक्सप्लिसिट type casting. ये क्यों करना पड़ा, नहीं तो मेरा आंसर integer में आता था, मुझे आंसर float में चाहिए था, 2.5 चाहिए था, तो ये इसलिए करना पड़ेगा, right. Now if I run this program you can see 2.5 ये सारा आ गया और ये कमेंट को कंपाइलर इग्नोर करेगा, right. So I hope you are able to understand the concept. ये मेन से program शुरू होता है, ये दोनों स्टेटमेंट को हम डिक्लेरेशन स्टेटमेंट बोलते हैं, ये दोनों स्टेटमेंट को हम असाइनमेंट स्टेटमेंट बोलते हैं, ये तीनों स्टेटमेंट हमारे एक्सप्रेशन है, एग्जीक्यूटेबल स्टेटमेंट है चारों स्टेटमेंट, और ये प्रिंटफ भी एग्जीक्यूटेबल स्टेटमेंट है। Printf is a function to print something as an output. और ये चारों चीज मैंने आपको समझाई। Percentage d is an access specifier for integer, percentage f is an access specifier for a float type of data. I hope you are able to understand the concept. Thank you for watching guys.